दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे Grill fish oven में किस तरीके से बनाते हैं। दोस्तों, बहुत ही simple simple easy easy way है। आप चारकोल पर भी बना सकते हैं, लेकिन हम आपको आज यहाँ पर बताएँगे कि गैस के ओवन पर किस तरीके से बनाना है। तो चलते हैं हम अब शॉपिंग की तरफ फ्रेंड्स। आ गए हैं दोस्तों शॉपिंग मॉल पर। यहाँ पर हम चूज़ करेंगे Sea Bass fish. यहाँ पर बहुत सारे fish हैं और ये fish भी बहुत महँगा है, मतलब कि अब आपके कंट्री में कहाँ कौन सा मिलता है। ये गल्फ का fish है जो दोस्तों देख सकते हैं कि ये ग्रिल के लिए बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। इसमें आपको one by one step by step करके आपको इंग्रेडिएंट्स बताएँगे। यहाँ पर बहुत सारी fish हैं, एक तरीके का नहीं बहुत सारे तरीके के fish हैं, लेकिन सब बहुत महँगे हैं। तो fish मतलब जो महँगे जो होते हैं थोड़ा टेस्टी भी, अच्छे टेस्ट के भी होते हैं। तो अब चलते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं राइट साइड पर जो है मतलब आपको इस पर क्या-क्या इसके बेनिफिट है देखेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं कि एक fish लिया है, इसको ग्रिल करके आपको दिखाएँगे। आपको इसको मैरिनेट करना है। सबसे पहले टर्मेरिक, सॉल्ट और जो है आपको लेमन जूस डाल के मतलब कि बीस पच्चीस मिनट रखने के बाद आप वॉश कीजिए। उसके बाद जो है आप चलते हैं इंग्रेडिएंट्स पे। धनिया लेना है आपको तीन टेबल स्पून, एक लेमन जूस और दो तीन चॉप ऑनियन। ये सब देख सकते हैं कि अब नेक्स्ट स्टेप में जो है ये सारे आपको इंग्रेडिएंट्स आपको दिखाएँगे यहाँ पर जो क्या-क्या लगने वाले हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पर अब चॉप कोरिएंडर है, जितना जितना मतलब सामान चाहिए उतना उतना आपको दिखाएँगे। देख दोस्तों देख सकते हैं ऑनियन है, ये जो, उसके बाद ये रेड चिल्ली पाउडर है, उसके बाद ये मस्टर्ड पेस्ट है, ये टमरिन सॉस, ये जिंजर गार्लिक पेस्ट, ये लेमन जूस, थोड़ा अजीनोमोटो भी यूज़ करने वाले हैं इस पर। और उसके बाद जो है कुमिन पाउडर जो है, जीरा पाउडर और ब्लैक पेपर है। उसके बाद आप अपने हिसाब से रेड चिल्ली कितना चाहिए, सॉल्ट वगैरह अपने हिसाब से दोस्तों ऐड कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर डालते हैं सब चीज़ मसाले जो हैं देख सकते हैं। तीन मीडियम साइज़ के ऑनियन चॉप थे, इसमें जो है दो टेबल स्पून कोरिएंडर चॉप डाल दिया। उसके बाद जो है जो जो साइड में आपको पहले बता दिया सारे मसाले आपको डाल के सब जो है यहाँ पहले मसाले में जो है आपको ऑयल कौन सा डालना है ये नहीं बताया था। यहाँ पर डालेंगे दोस्तों ऑलिव ऑयल। जो मसाले देख सकते हैं कि जो पहले बताया था सब मिक्स करने के बाद अब जो है ये ऑलिव ऑयल ये मिस हो गया था। अब आप ऑलिव ऑयल की जगह मस्टर्ड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, fish के लिए बहुत टेस्टी होता है। लेकिन ऑलिव ऑयल में बहुत सारे हेल्थ के लिए बेनिफिट हैं जो मतलब कि यहाँ पर ज़्यादातर गल्फ जो है ऑलिव ऑयल ही यूज़ करते हैं यहाँ पर। तो देख सकते हैं कि ये स्टफिंग के लिए है जो मतलब कि पहले Fish ग्री जो ग्रिल के लिए कटवा के लाए थे, जो मैरिनेट मतलब कि जो वॉश करके मतलब कि स्मेल स्मेल सब चला जाए मतलब उसको वॉश करने के बाद देख सकते हैं अब ये मसाला जो है स्टफिंग के लिए रेडी है। तो देख सकते हैं कि आपने इमेज पर भी देखा होगा मतलब कि स्टफिंग के लिए क्या क्या मतलब कि सारे मसाले आपको दिखा दिया वहाँ पर। देख सकते हैं अब इसके बाद ये देख सकते हैं कि sea bass का fish ले लिया है। इसके बाद देख सकते हैं वाश एकदम क्लीन किया हुआ है और थोड़ा वाइप करेंगे जो अगर मतलब पानी वानी है तो मतलब पानी ना रह जाए। उसके बाद जो है इसके ऊपर ऑलिव ऑयल से स्प्रेड करना है चारों तरफ से, जो टेस्टी भी हो जाए मतलब सॉफ्ट भी लगे और टेस्टी भी हो जाए। देख सकते हैं कि हल्का ऑलिव ऑयल लगाने के बाद जो स्टफिंग जो मतलब कि स्टफ़ का मसाला जो रेडी किया था, अब इसको चारों तरफ से फैलाना है। जो इसमें सॉल्ट वगैरह, सॉल्ट, लेमन जूस सब कुछ है इसमें, इमली, टमरिंड है, मतलब सब कुछ है इसके अंदर। तो देख सकते हैं ये ग्रिल करने के लिए पूरा रेडी है दोस्तों। इसके बाद देख सकते हैं कि यहाँ पर ट्रे लिया है। नेक्स्ट स्टेप में देख सकते हैं ट्रे लेने के बाद सिल्वर फॉइल डाला है। सिल्वर फॉइल में भी हल्का ऑलिव ऑयल लगाएंगे, जो मतलब कि fish रखने के बाद जो चिपके ना, मतलब बाद में छुटाने के लिए ईजी होता है और टेस्टी भी होता है खाने के लिए, मतलब कि खाने के लिए भी टेस्टी होता है। दो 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 ढाई टेबल स्पून ऑलिव चारों तरफ से मतलब लगा देंगे, मतलब कुक करने में भी और रोस्टिंग के लिए भी बहुत अच्छा होता है और टेस्टी भी अच्छा होता है दोस्तों। देख सकते हैं कि यहाँ पर इस तरीके से आपको लगाना है, मतलब कि आपको अब ये गैस पर पूरा ओवन पर जाने के लिए पूरा रेडी है, मतलब गैस के ओवन पर डालेंगे तो देख सकते हैं कि आप इसको बंद कर देंगे, सिल्वर फॉइल को बंद कर देंगे। जो बंद करने के बाद 10-15 मिनट आपको कुक मतलब कवर करके कुक करना है ताकि चारों तरफ से पक जाए। तो अब हम इसको डालते हैं ओवन पर। ओवन अपने हिसाब से हीट कीजिए, यहाँ पर ओवन पूरा फुल हीट है। तो इसके बाद अब इसके अंदर डालेंगे दोस्तों। 10-15 मिनट जो है सिल्वर फॉइल से पकाना है। ये देख सकते हैं अब ओवन बंद करने के बाद 10-15 मिनट कुक करने के बाद फिर जो सिल्वर फॉइल को खोल दिया ताकि ब्राउनिश चारों तरफ से आ जाए। मतलब कि देख सकते हैं 10-15 मिनट के बाद देख सकते हैं अब हमारा जो मच्छी जो है पूरा रेडी है। ग्रिल जो है देख सकते हैं यहाँ पर जो है कितना शानदार लग रहा है। आप इसको राइस के साथ खा सकते हैं, ऐसे भी नॉर्मली भी खा सकते हैं। ये लंच में, डिनर में किसी भी टाइम पर चल सकता है। अगर ओवन नहीं है तो आप चारकोल कोयले में भी सिल्वर फॉइल में डाल के कुक कर सकते हैं। देख सकते हैं कि कितना बढ़िया शानदार दिख रहा है, मतलब कि एकदम फर्स्ट क्लास cooking हुआ है, मतलब कोई जला जुला कुछ नहीं है। तो देख सकते हैं इसी तरीके से आप फैमिली के साथ बनाइए, खाइए friends. Enjoy the video. Thanks for watching guys.